36 गड़ के राइगड जिले में आयोजित 49 वे चक्रधर समारों की शुरुआत आज शाम को होने जा रही है जिसमें फिल्म अभिनेत्री हिमा मालिनी की विशेश उपस्तिती ने इस सांस्कृतिक महुतसफ को और भी खास बना दिया है इस राष्ट्रिय सांस्कृतिक महुतसफ का आगाज शाम 6 बजे शहर के रामलीला मैदान में होगा और इसे प्रदेश के मुख्यमंत्री विश्णोदेव साइद्वारा विधिवत रूप से शुभारंब किया जाएगा चक्रधर समारो जो पिछले 49 वर्षों से एक सांस्कृतिक परंपरा का हिस्सा रहा है इस बार भी भव्यक और विविद कारेक्रमों के साथ प्रस्तुत किया जा रहा है उद्घाटन के दिन के कारेक्रम में पद्मश्री रामलाल का सम्मान भूपेंद्र बरेट और उनकी टीम की कथक प्रस्तुती मनियर भगत और जश्पुर की कर्मा लोक न्रीते का प्रदर्शन शामिल है इसके अलावा विशेश आकर्शन के रूप में फिल्म अभिनेत्री हेमा मालिनी द्वारा राधार रास बिहारी पर आधारित न्रीते नाटी का प्रस्तुत की जाएगी हेमा मालिनी जो आज सुबह राईगर पहुची जो दोबहर में जिंदल रिस्ट हांस में आयोजित पत्रकार वारता में अपने अनुभव साजा किये उन्होंने बताया कि यह उनकी चछतीस गड़ की पहली यात्रा नहीं है वे पहले भी यहां कई बार आ चुकी है विशेशकर जब्दो रमन सिंग मुख्य मंत्री थे मालिनी ने कहा चतीस कड़ बहुत सुन्दर है और यहां की संस्कृती भी बहुत सम्रिद है यहां आकर हमेशा खुशी मिलती है और यहां के लोगों ने मुझे भेर सारा प्यार दिया है हेमा मालिनी ने चक्रधर समारों के एतिहासिक महत्व को रेखांकित करते हुए कहा कि वे पहले भी इस समारों में अपनी प्रस्थुती दे चुकी है और उनकी दोनों बेटियों ने भी यहां अपने प्रदर्शन किये है पिछले बार यहां दुर्गा की प्रस्तुती की थी और इस बार हम राधार रास बिहारी पर आधारित नेते नाटिका प्रस्तुत करेंगे यह एक शांदार अफसर है और मुझे इस बार भी यहां आकर बहुत अच्छा लग रहा है अब यह एक शांदा बार बार में देखा जाएगा लेकर उसका अपना लेना चाहिए क्योंकि जैसा ही आफर साते हैं तो यह चुनावती जैसा था मेरे लिए जो चुनाव में जाकर प्रजार कर अभी मैं क्या बोलूं कैसा बोलूं समझ में नहीं आया था शुरु शुरु मैं पर सब सीख जाते हैं चुम्नावर बड़े नेताहूं के बीच में भी चुम्नावेटा लूं घयाओा थो मतृरा कुछ आते हैं सब्नेंज़ को आफिंग मेरा उनलव कर आप चाहिए. कि वह चुदैंस दूम हार तो शुदा बड़े तीम ऌसलेग¯े पॉपुलारिटी होता है तो उस पॉपुलारिटी का सही डंग से यूज़ करेंगे तो